हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं अपने study channel study with at the rate P में। आज हम गणित के सेट नंबर सेवन, गणित के 2022 के set number seven R E code code number कौन सा है? आर ई 2022 का गणित सेट नंबर सेवन के आर ई को हल सॉल्व करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। पहले खंड में बहुकल्पी क्वेश्चन, जैसे पहला क्वेश्चन दे रखा है कि दिया गया है कि लासा, दो संख्याओं का लासा इतना है, मासा निकालना है। तो मासा निकालने के लिए क्या करेंगे? सूत्र होता है, सूत्र क्या होता है, दो संख्याएँ दे रखी हैं ये वाली, लासा इनका दे रखा है, मासा निकालना है, मासा को एच सी एफ कहते हैं। तो सूत्र होता है लास पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या, लासा वो मासा गुणे लासा। तो पहली संख्या एक सौ बत्तीस, दूसरी संख्या दो सौ अट्ठासी है। एच सी एफ मान निकालना है और एल सी एम का मान दो तीन सौ इकसठ है, तीन तीन हज़ार एक सौ अड़सठ है। इसको नीचे ले आएंगे, कैलकुलेशन कर लेंगे, एच सी एफ का मान निकाल लेंगे, एच सी एफ का मान बारह हो जाएगा, वही आंसर हमारा हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है द्विघात समीकरण थ्री एक्स स्क्वायर माइनस का सिक्स एक्स प्लस फोर बराबर जीरो जीरो का विविधकर निकालना। विविधकर का मतलब डी, डी बराबर में सूत्र होता है बी स्क्वायर माइनस का फोर ए सी, इसका मान निकालना है फोर ए सी। तो कैसे निकाल लेंगे, चलिए शुरू करते हैं। देखो ये द्विघात समीकरण दे रखी है, पहले इसकी तुलना कर लेंगे A X square plus B X plus C बराबर जीरो से। ए का मान हो जाएगा तीन, बी का मान हो जाएगा छः और सी का मान हो जाएगा चार। अब सूत्र लगाएंगे डी बराबर में बी स्क्वायर माइनस का फोर ए सी, बी का मान है माइनस का छः और फोर ए सी कैलकुलेशन करेंगे माइनस का बारह आएगा, यही हमारा क्या होगा आंसर होगा। तो यहाँ पर माइनस का बारह हमारा क्या होगा आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन दे रखा है, बिंदुओं दे रखा है बिंदु ए और बी को जोड़ने वाले रेखाखंड मध्य बिंदु पी ए का मान आठ दे रखे, तो ए का मान ज्ञात करना है। तो मतलब ये मध्य बिंदु के निर्देशांक दे रखे हैं। मध्य बिंदु के निर्देशांक का सूत्र होता है एक्स बराबर में X one plus X two by two comma Y बराबर में Y one plus Y two by two. ये एक्स वन का मान दे रखा है, ये वाई वन का मान, ये एक्स टू का मान, ये वाई टू का मान दे रखा है, ये एक्स का मान है, ये वाई का मान है। इस सूत्र में केवल मान रखना है, एक्स का मान ये, वाई का मान ये, X one Y one X two Y two, इस सूत्र में मान रखेंगे निकाल लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। ये एक्स वन एक्स वन मान दे रखे हैं, ये एक्स वन का मान, ये एक्स टू का मान, ये वाई वन का एक्स टू का मान, ये एक्स वन, ये वाई वन, ये एक्स टू, ये वाई टू, ये एक्स और ये वाई। चलिए सूत्र में मान रखते हैं, मान रखेंगे तो ये सूत्र दे रखा है एक्स बराबर में X one plus X two by two, X का मान है ए बटे आठ, एक्स वन का मान है माइनस का चार, एक्स टू का मान है पाँच बटे दो करेंगे तो ए का मान आ जाएगा चार और ए का मान चार आ जाएगा। बस यही रख देना, ढूंढ लेना कि ए का मान किसमें चार है, यही है, ये हमारा क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन दे रखा है, अगला क्वेश्चन दे रखा है त्रिभुज पी क्यू आर में पी क्यू का मान छः रूट तीन दे रखा है, पी आर का मान बारह सेंटीमीटर और क्यू आर का मान छः सेंटीमीटर। तो क्यू का मान ज्ञात करना है। ये क्वेश्चन पिछले सेट में सॉल्व कर चुके हैं, इसका मान आंसर डायरेक्ट नब्बे डिग्री आता है क्योंकि ये समकोण त्रिभुज होगा। ये जो त्रिभुज बनेगा वो समकोण त्रिभुज बनेगा तो इसका मान आएगा नाइन्टी डिग्री। अगले क्वेश्चन में दे रखा है डा बराबर में यदि कॉस थीटा बराबर साइन थीटा तो थीटा का मान जीरो और नाइन्टी के बीच में होना चाहिए और थीटा का मान ज्ञात करना तो जान ही गए होंगे साइन थीटा और कॉस किस थीटा पर मान पर साइन के मान बराबर होते हैं तो साइन पै साइन थी साइन पैंतालीस का मान भी एक बटे दो होता है, साइन साइन पैंतालीस का मान वन अपान रूट टू होता है और कॉस पैंतालीस का मान भी कॉस पैंतालीस का मान भी वन अपान रूट टू होता है। मतलब साइन और साइन पैंतालीस और कॉस पैंतालीस पर दोनों के मान पैंतालीस होते हैं। फिर अगला क्वेश्चन रखा है, यदि एक वृत्त का परिमाप और क्षेत्रफल संख्यात्मक रूप से बराबर है तो इसकी त्रिज्या ज्ञात करना है। परिमाप, वृत्त का परिमाप टू पाई आर, क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर बराबर है, बराबर है तो पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा, एक आर से एक आर कैंसिल हो जाएगा, आर का मान कितना आ जाएगा टू, आर बराबर में आ जाएगा टू, टू मात्रक जो होगा वही हमारा आंसर होगा। इसमें आंसर नंबर क्या दे रखा है टू, यही हमारा सोल्यूशन होगा। अगला क्वेश्चन दे रखा है, दूसरे का खंड नंबर दो पर आ गए हैं। क्वेश्चन नंबर दे रखा है कि के का मान ज्ञात कीजिए जिसके लिए द्विघात समीकरण के एक्स स्क्वायर बीस एक्स प्लस पच्चीस बराबर जीरो के मूल समान है। जब मूल समान कहे तो डी का मान क्या रखना है जीरो और डी बराबर सूत्र लगाना है बी स्क्वायर माइनस का फोर ए सी। इससे लगाएंगे तो मान निकाल लेंगे। कैसे हल करेंगे देखिए, चालू करते हैं क्वेश्चन को, सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन है के एक्स स्क्वायर प्लस बीस एक्स प्लस पच्चीस बराबर जीरो, इसकी तुलना करेंगे x square plus b x plus c बराबर जीरो से। ए का मान के आ जाएगा, बी का मान बीस और सी का मान पच्चीस, डी बराबर जीरो। ये जीरो क्यों रखा गया? जो क्योंकि मूल कहें समान है, जब मूल समान होते हैं तो डी का मान जीरो रखा जाता है। फिर विविध कर डी बराबर में b square minus four a c, d का मान जीरो, बी का मान बीस, फोर ए सी कैलकुलेशन करेंगे और के का मान चार आ जाएगा। यही क्या होगा हमारा आंसर होगा। फिर इसका दूसरा क्वेश्चन है कि चित्र डी ई, ये चित्र बना है, इसमें दे रखा है डी ई समांतर किसके बी सी, ये रेखा इस वाली रेखा के क्या है समांतर है। और डी बी की लंबाई दे रखी है दस दशमलव आठ सेंटीमीटर, इसकी डी बी की लंबाई दे रखी है, इतनी लंबाई दे रखी है दस दशमलव आठ सेंटीमीटर इसकी लंबाई। ए ई की लंबाई दे रखी है, इतने की लंबाई दे रखी है दो दशमलव सात सेंटीमीटर, इतने की लंबाई। और ई सी का मान दे रखा है, ई सी का मान दे रखा है, ई सी इसका मान दे रखा है आठ दशमलव एक सेंटीमीटर। ए डी का मान पूछा है तो थेल्स प्रमेय लगा लेंगे, ए डी बटे ए डी बटे डी बी, ऐसे इधर ए ई अपान में ई सी, ई सी। इसमें मान रखेंगे, ए डी का मान निकालना है तो ए डी रख लेंगे, डी बी का मान दे रखा है दस दशमलव आठ, ये रख लेंगे, ए ई का मान दे रखा है दो दशमलव सात, ये रख लेंगे, और ई सी का भी मान दे रखा है आठ दशमलव एक, ये रख लेंगे। दशमलव हटा देंगे, सत्ताईस तिया इक्यासी तीन हो जाएगा, इसकी गुणा हो जाएगी, और कैलकुलेशन करेंगे काटने पर तो कैलकुलेशन काटने पर आंसर जो आएगा वो हमारा लगभग में ए डी का मान तीन दशमलव छः सेंटीमीटर आ जाएगा। यही कैलकुलेशन का हल है। ये जो दे रखा है बताया था कैलकुलेशन केवल यही, ये बराबर ये समांतर इसके दे रखे थे, ये इसका मान इसका मान दे रखा है, इसका मान दे रखा है, इसका मान दे रखा है, इसका मान दे रखा है। ये हम प्रमेय लगाएंगे थेल्स की, ए डी अपान में डी डी बी और ए अपान में इसी मान रखेंगे, क्वेश्चन हल हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या है, दे रखा है कॉसेक थीटा बराबर में, कॉसेक थीटा का मान तीन तेरह बटे पाँच दे रखा है, कॉट थीटा का मान निकालना, ये सरल क्वेश्चन है, कैसे करेंगे। कॉसेक थीटा का मान दे रखा है, कॉसेक थीटा का मान दे रखा है तेरह बटे पाँच, तो कॉसेक थीटा का सूत्र क्या होता है, ऐसे लाल बटे कक्का से देख लेंगे, के के ए, ये होता है साइन का मान, ये फिर कॉस का मान, ये टैन का, ये कॉट का, ये सेक का और ये कॉसेक का। तो कर्ण बटे लंब, कर्ण बटे लंब, ये कर्ण का मान हो जाएगा, ये लंब का त्रिभुज बना लेंगे, ये कर्ण का मान, ये हो जाएगा लंब का मान, तो आधार का मान पाइथागोरस प्रमेय से निकाल लेंगे, कर्ण का वर्ग, लंब का वर्ग, आधार का वर्ग मान निकाल लेंगे, तो बीसी का मान आ जाएगा बारह, ये आ जाएगा बीसी का मान, आधार का मान आ जाएगा। और हमें निकालना किसका मान है, कॉट का मान निकालना, तो कॉट थीटा बराबर तो क्या हो जाएगा, आधार बटे लंब, आधार बटे लंब, आधार का मान बारह और लंब का मान है पाँच, यही हमारा क्या होगा, आंसर होगा। ये इसका सोल्यूशन दे रखा है। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन दे रखा है आठ सेंटीमीटर त्रिज्या वाले धातु की एक ठोस गोली को गेंद, गोलाकार गेंद को पिघलाकर आठ समान आकार की छोटी गेंद बनाई गई है। तो प्रत्येक नई गेंद आठ समान आकार की छोटी गेंदें बनाई गई, मतलब आठ गेंदें बनाई गई हैं। प्रत्येक नई गेंद की त्रिज्या ज्ञात करना है। तो जब पिघलाकर कोई किसी को पिघलाकर कोई दूसरी चीज़ बनाई जाती है तो आयतन क्या होते हैं, बराबर होते हैं। आयतन क्या होते हैं, बराबर होते हैं। गोले का आयतन चार बटे तीन पाई आर क्यूब आठ गुणे गोले का आयतन, और क्योंकि आयत जब पिघलाकर कोई चीज़ बनाई जाती है तो आयतन बराबर होते हैं। कहा आठ गोलों को बना गया, बनाया गया चार बटे तीन पाई आर क्यूब, ये याद यहाँ पर रख लेंगे। चार बटे तीन पाई से चार बटे तीन पाई कैंसिल हो जाएगा। अब आर का मान दे रखा है आठ, आर का मान दे रखा है आठ क्यूब, आठ आठ गुणे are to का क्यूब, आठ का घन पाँच सौ बारह, आठ गुणे आठ आर क्यूब हो जाएगा। आठ से काटेंगे चौंसठ, यहाँ से क्यूब है, क्यूब निकालेंगे, यहाँ पर क्यूब रूट हो जाएगा, चौंसठ कितने का क्यूब होगा, चार का, चार चौक सोलह चौक चौंसठ, यही हमारी त्रिज्या हो जाएगी। जो आठ बनाए गए हैं घन, यही हमारी त्रिज्या हो जाएगी। मतलब कभी कोई चीज़ पिघलाकर कोई चीज़ बनाई जाती है तो उनके आयतन क्या होते हैं, बराबर होते हैं। आठ गोले बनाए गए हैं, छोटे गोले बनाए गए हैं, बड़े गोले को पिघलाकर तो बड़े गोले के आयतन छोटे आठ से गुणा कर देना है, इसका मान दे रखा है, कैलकुलेशन करना है, आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या दे रखा है, अब खंड नंबर तीन पे सिद्ध कीजिए कि दो माइनस रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है। इसको कैसे सिद्ध करना है, रूट दो, दो माइनस रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है, तो इसको हल करना आसान है। कैसे हल करेंगे, रूट दो एक पर, दो रूट पाँच एक अपरिमेय देखो कैसे लिखेंगे, सिद्ध करना है दो माइनस रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या, ये क्वेश्चन है, एक अपरिमेय संख्या, एक अपरिमेय संख्या है, ये सिद्ध करना है, अपरिमेय संख्या। कैसे हल करेंगे, तो मान लेंगे, माना रूट दो माइनस रूट फाइव एक परिमेय संख्या है, एक परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है। जब मानेंगे तो दो माइनस रूट फाइव बराबर में पी अपान क्यू हो जाएगा, क्यू का मान जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए। जब नहीं होगा तो करेंगे वर्ग, वर्ग करेंगे तो वर्ग करने से पहले इसको हम इधर ले जाएंगे, या ऐसे कर लो वर्ग कर लेंगे, या ऐसे इसको इधर इस, इस वाले दो को इधर भेज दो या इसको इधर भेज दो। तो दो माइनस पी अपान क्यू इसको हम इधर भेज दे रहे हैं, इसको इधर भेजेंगे तो रूट पाँच हो जाएगा। गुणा करेंगे तो टू क्यू माइनस का पी अपान में क्यू बराबर में हो जाएगा रूट फाइव। यहाँ पर लिख लेना, हम जानते हैं, हम जानते हैं कि रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या, पीछे हल कर चुके हो, एक अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या। जब ये रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या होगी, अतः लिख देना ये एक अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय। ये कैसी संख्या है, ये परिमेय संख्या है। तो रूट अतः तो अतः दो माइनस रूट फाइव भी एक अपरिमेय संख्या होगी, एक अपरिमेय संख्या होगी। बस यही क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ज़्यादा करना नहीं है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन दे रखा है, दो संपूरक कोणों में बड़ा कोण छोटे कोण से 36 डिग्री बड़ा है, तो कोण ज्ञात करना है। संपूरक कोण कहा है और छोटा कोण बड़े कोण से 36 डिग्री अधिक है। तो मान लेना एक कोण बड़ा कोण एक्स, छोटा कोण वाई मान लेना। फिर शर्तानुसार कहा है कि दोनों का संपूरक कोण है, संपूरक कोण है तो एक्स प्लस वाई बराबर में 180। इक्वेशन सॉल्व करेंगे, एक्स, एक्स बराबर में यहाँ से एक्स का मान निकाल लेंगे। फिर कहा है एक्स बराबर में छत्तीस प्लस वाई, सर दूसरी भी कही कही है कि एक्स का मान जो है छत्तीस प्लस वाई, एक मान जो है उससे छत्तीस डिग्री, छत्तीस डिग्री बड़ा है तो छत्तीस प्लस वाई कर लेंगे। वाई को इधर लाएंगे तो एक्स माइनस वाई बराबर छत्तीस, एक इक्वेशन ये, एक इक्वेशन ये, दोनों समीकरणों को हल करेंगे, वाई से वाई कैंसिल हो जाएगा, एक्स बराबर में टू एक्स, छत्तीस जोड़ेंगे तो हो जाएगा दो सौ सोलह, दो से काटेंगे एक सौ आठ डिग्री, एक का मान हो जाएगा, दूसरा मान बहत्तर डिग्री, यही दोनों क्या होंगे हमारे आंसर होंगे। संपूरक कोण का मान ही होता है एक सौ अस्सी। संपूरक कोण का मतलब क्या होता है, संपूरक कह दे तो संपूरक का मतलब होता है, संपूरक कोण कह दे तो मतलब दो कोणों का योग जो होगा वो कितना होगा, वो 180 डिग्री होगा। संपूरक कोणों का मतलब होता है।
अगला क्वेश्चन दे रखा है, बिंदुओं माइनस चार कामा छः और माइनस छः कामा दस और तीन कामा को जोड़ने वाले रेखाखंड को किस अनुपात में विभाजित करता है। ये बिंदु जो है, बिंदुओं इन दोनों को जोड़ने वाले रेखाखंड को किस अनुपात में विभाजित करता है। बस ये एक्स वन, ये वाई वन, ये एक्स टू, ये वाई टू है, ये एक्स कामा वाई दे रखा है। अनुपात हमें ज्ञात करना है, जब अनुपात कहे तो हमेशा अनुपात मान लेना है, माना अनुपात बराबर में के अनुपात एक, ये मान लेना माना अनुपात बराबर में के अनुपात एक, ये हो जाएगा एम वन, ये हो जाएगा एम टू। बस फार्मूला लगाना है, ये दे रखा है, <clears throat> ये दे रखा है मान, केवल फार्मूला लगाना है। ये एक्स वन, ये एक्स टू, ये एक्स टू, ये एक्स वन, ये वाई वन, ये एक्स टू और ये वाई टू, ये मान हो जाएंगे। ये एक्स वन वाई वन होंगे, अनुपात के अनुपात एक मान लेना है, सूत्र लगाना है विभाजन वाला, एक्स बराबर में M one X two M two X one अपान में M one plus M two, calculation करेंगे, सबका मान रख देंगे, के का मान यहाँ से आ जाएगा सात बटे दो, मतलब दो बटे सात, ये के का मान आ जाएगा। और हमने अनुपात क्या माना था, के अनुपात एक, यहाँ पर दो बटे सात रखेंगे मान, अपान में ए, दो सात से गुणा कर देंगे पूरी इक्वेशन को, सात से सात कैंसिल हो जाएगा, दो बचेगा, दो अनुपात सात, यही हमारा क्या होगा, अनुपात हो जाएगा। इस क्वेश्चन का लास्ट क्वेश्चन, इस वाले तीसरे का लास्ट क्वेश्चन, कॉस ए का मान रूट थ्री बाई टू और साइन ए का मान, साइन ए प्लस बी का मान <clears throat> रूट थ्री बाई टू है, तो ए प्लस बी का, ए और बी के मान ज्ञात करने हैं। बहुत ही आसान क्वेश्चन है। कॉस ए माइनस बी का मान रूट थ्री बाई टू है, तो कॉस ए माइनस बी, अब कॉस यहाँ पर दे रखा तो कॉस में कितने का मान ये होता है, तो कॉस तीस का मान होता है। तुलना करेंगे तो ए और माइनस बी का मान, ए माइनस बी का मान तीस डिग्री आ जाएगा। <clears throat> ऐसे क्वेश्चन में कहा है साइन ए प्लस बी का मान रूट थ्री बाई टू है, तो और साइन में देखेंगे कितना मान होता है, साइन साठ का होता है ये मान, तो अब तुलना कर लेंगे साइन से साइन, ए प्लस बी का मान साठ डिग्री हो जाएगा। एक ये इक्वेशन, एक ये इक्वेशन, दोनों इक्वेशनों को हल करेंगे, दोनों इक्वेशनों को हल करेंगे, ए का मान आ जाएगा पैंतालीस डिग्री, जब ए का मान पैंतालीस डिग्री तो बी का मान कितना आ जाएगा पंद्रह डिग्री। यही क्या होंगे, ए और बी के मान होंगे। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, चौथे खंड पर आ गए हम, दे रखा है क्वेश्चन कि यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का संख्याओं एक सौ पैंसठ और दो सौ पचपन का मासा ज्ञात करना है। दो नंबर का क्वेश्चन है। तो मासा निकालने का यूक्लिड विधि कल बताया था, यूक्लिड विधि क्या होता है, भाग विधि को ही एक नए पैटर्न में चेंज करना यूक्लिड विधि है। क्या करना है यूक्लिड विधि में, स्टेप बाय स्टेप चलते हैं। पहला स्टेप रहता है कि जो संख्या बड़ी होती है उसको पी अपान क्यू के रूप में लिखा जाता है। पहले संख्या हम निकालना किसका हमें मान है, एक सौ पैंसठ और दो सौ पचपन का हमें एच सी एफ निकालना है, मासा निकालना है, वो भी किससे, यूक्लिड विधि से। कैसे निकालेंगे, जो बड़ी संख्या होती है उसको इधर लिख लेते हैं, बराबर में एक सौ पैंसठ कितनी बार में जाएगा, एक बार में जाएगा, और कितना शेष बचेगा नब्बे, ये लिखते हैं। ये फर्स्ट स्टेप रहता है।
फिर दूसरे स्टेप की तरफ बढ़ते हैं। दूसरे स्टेप में जो एक सौ पैंसठ था इसको यहाँ पे लिखा जाता है। नब्बे से देखेंगे कितनी बार में जाएगा, एक बार में जाएगा और शेष बचेगा पचहत्तर। फिर तीसरे स्टेप में बढ़ते हैं। तीसरे स्टेप में जो ये नब्बे है यहाँ पर लिखा जाएगा, पचहत्तर से कितनी बार में जाएगा, ये भी एक बार में जाएगा और शेष बचेगा पंद्रह। ये फिर चौथा स्टेप लाते हैं। चौथे स्टेप में ये वाला यहाँ पे लिख देते हैं। पंद्रह से जो शेष बचता है पंद्रह तिया पैंतालीस, पंद्रह चौक साठ, पंद्रह पन्ना पचहत्तर, पंद्रह पचे पचहत्तर और ये जीरो बच जाता है। जब जीरो आ जाता है तो जितनी बार में गया है यही हमारा क्या होता है, एच सी एफ होता है। तो एच सी एफ हमारा क्या होगा, एच सी एफ का मासा का जो मान होगा वो कितना होगा हमारा, पंद्रह होगा। यही हमारा क्या होगा, आंसर होगा। मासा हमारा क्या होगा, पंद्रह होगा। बाकी विधिवत करना है तो ऐसे भी क्वेश्चन कर सकते हो। विधिवत सोल्यूशन इस टाइप से दे रखा है, विधिवत सोल्यूशन ऐसे कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन दे रखा है, अगला क्वेश्चन दे रखा है कि x और y में एक संबंध ज्ञात करना, x और y में एक संबंध ज्ञात करना यदि बिंदु एक कामा दो, जीरो कामा जीरो और x कमा वाई संरेख है। संरेख होते हैं तो त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, जीरो के बराबर होता है संरेख में। ये एक्स वन, ये वाई वन, ये एक्स टू, ये वाई टू, ये एक्स थ्री और ये वाई थ्री। अब त्रिभुज का क्षेत्रफल लगाना है बस। कैसे हल करेंगे क्वेश्चन, <clears throat> तो दे रखा है, ये बिंदु दे रखे हैं, ये एक्स वन, ये वाई वन, ये एक्स टू, ये वाई टू, ये एक्स थ्री, वाई थ्री। त्रिभुज का क्षेत्रफल लगाएंगे एक बटे दो X one Y one X two Y X, X one Y one X two Y three X three Y one minus एक वाई वन पूरा रखेंगे सूत्र और हल करेंगे। हल करेंगे, हमने बताया था संरेख के लिए त्रिभुज का क्षेत्रफल जीरो, कैलकुलेशन करेंगे, सबके मान रख लेंगे, हल करते चले आएंगे, लास्ट में y बराबर में टू एक्स आ जाएगा। यही क्या होगा हमारा संबंध हो जाएगा, यही क्या होगा हमारा संबंध हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या दे रखा है, अगला क्वेश्चन दे रखा है कि टू कॉट पंद्रह बटे में टेन पचहत्तर माइनस का टू साइन तीस, साइन तीस का मान कितना होता है वन अपान में टू होता है। कॉट पैंतालीस, कॉट पैंतालीस का मान वन होता है, इंटू में कॉस सेक साठ, सेक साठ, सेक कॉस सेक, सेक जो साठ होता है वो कास का उल्टा मान होता है, कॉस साठ का मान जो होगा वही इसका मान होगा, मतलब कॉस सेक साठ का मान दो होगा, दो से दो कैंसिल हो जाएगा, बस केवल इसने को सॉल्व करना है, आंसर आ जाएगा। तो सॉल्व करते हैं, टू कॉट पैंतालीस इसको पचहत्तर में चेंज कर लेना, टेन नाइन्टी माइनस नाइन्टी से पंद्रह घटाएंगे पचहत्तर आ जाएगा, गुणे टू साइन का तीस एक बटे दो, कॉट का पैंतालीस का मान एक, सेक साठ का मान दो, इसको हल करेंगे तो tan ninety minus theta cot theta, इससे ये कैंसिल हो जाएगा, दो बचेगा, इसको हल करेंगे तो यहाँ पर दो बचेगा, दो से दो घटाएंगे जीरो, यही हमारा क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। इस खंड का लास्ट क्वेश्चन लिखा है, निम्नलिखित बारंबारता बंटन का बहुलक ज्ञात करना। बहुलक क्वेश्चन हर बार पूछा जाता है, केवल ये सारणी बना लेना है। बहुलक का सूत्र होता है, बहुलक निकालने का सूत्र m बराबर m में एल वन अपान में <clears throat> एफ वन माइनस का F O, two F one minus का एफ ओ माइनस का एफ टू इंटू में एच। ये हमारा क्या होता है निकालने का फार्मूला होता है। केवल इसमें मान निकालना है। मान कैसे निकालेंगे, <clears throat> चलिए शुरू करते हैं।
ये टेबल दे रखी है। <clears throat> जिस बार, जिस बारंबारता का सबसे ज़्यादा मान होता है उसे हम एफ वन मान लेते हैं, उससे ऊपर वाला एफ ओ और इससे जस्ट नीचे वाला एफ टू, उससे ऊपर वाला एफ ओ और इससे जस्ट नीचे वाला एफ टू, इसके सामने वाले जो मान होंगे वो एल वन और एल टू हो जाएंगे। बस इस सूत्र में मान रखेंगे। एल वन का मान दे रखा है तीन प्लस एफ वन का मान आठ, एफ ओ का मान छः, दो गुणे आठ माइनस छः माइनस दो गुणे दो, ये हो जाएगा। एच का मान कैसे निकालते हैं? एच बराबर में L two minus L one होता है, तो एच बराबर में एल टू का मान दे रखा है पाँच माइनस एल वन का मान दे रखा है तीन, पाँच से तीन घटाएंगे दो आएगा, वो एच का मान हो जाएगा। फिर आगे हल करेंगे, हल करने पर इसको जो भी मान आएगा हल कर लेंगे, पूरा इक्वेशन इसको हल कर लेंगे, पूरा काट लेंगे कैलकुलेशन। और ध्यान रखना कभी इससे इसको ना काटना, ऐसे नहीं कैलकुलेशन, जब तक इसका मान सॉल्व ना कर लेना तब तक इसको जोड़ना नहीं, कैलकुलेशन कर लेना, यही हमारा क्या होगा, आंसर हो जाएगा। फिर अगला क्वेश्चन दे रखा है खंड नंबर पाँच दे रखे हैं, दिए गए चित्र में एक समलंब चतुर्भुज, ये क्वेश्चन दे रखा है, चित्र दे रखा है, इसका समलंब चतुर्भुज है, उसमें ए बी समांतर किसके है, ए बी समांतर है सी डी, डी सी के, ये इसके समांतर है। और असमांतर भुजा ए डी और बी सी पर बिंदु ई और एफ दे रखे हैं, ये बिंदु दे रखे हैं। ई एफ भुजा ए बी के समांतर ई एफ भुजा जो है वो ए बी भुजा के भी समांतर है, दर्शाना है ए बी, ये सिद्ध करना है हमें। कैसे सिद्ध करना है, तो यहाँ पर क्या करना, रचना कर लेना इसको, एक ऐसे रेखा मान लेना, ऐसे रचना करते हुए, तो रचना करेंगे, पहले इसकी एक रचना कर लेना। ये क्वेश्चन में सिद्ध करने वाले क्वेश्चन दिया है, ज्ञात करना है, ऐसे क्वेश्चन किए जाते हैं। तो दे रखा है क्वेश्चन में ये ए बी समांतर डी सी के, ई एफ समांतर ए बी के, ये समलंब चतुर्भुज बना, एक रचना कर लेंगे हम। उपपत्ति पर आएंगे, उपपत्ति हल होता है। ए डी ये दे रखा है, ए डी अपान ए डी समांतर ए बी समांतर डी सी के है, जब सी समांतर हो जाएगा तो ए क्या हो जाएगा, ए ई, ए ई अपान में ई डी और ए जी अपान में ए जी अपान में, या ए, ए बी आप ऐसे कह सकते हैं, ए जी अपान में G B, G C, G C, C है यहाँ पर। ऐसे ई एफ समांतर, ई एफ समांतर ए बी के है, मतलब ई एफ जो समांतर है ये वाला ई एफ समांतर किसके, इसके समांतर है, ए बी के समांतर। तो ये भी ऐसे हम ये रचना करना चाहें तो ऐसे रचना कर सकते हैं, या फिर हम ऐसे लिख सकते हैं ए जी बटे जी सी और बी, बी एफ अपान में एफ सी। अब ध्यान देंगे कि ये वाली भुजा जो है इन दोनों समीकरण, समीकरण एक और समीकरण दो में ये वाली रेखा ये वाली सब बराबर हैं, तो ये वाले आपस में बराबर हो जाएंगी भुजाएं, आपस में बराबर कर लेना, यही हमें क्या करना, सिद्ध करना था, यही हमारा सिद्ध होकर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है द्विघात समीकरण के मूल ज्ञात करना। द्विघात समीकरण के मूल कैसे ज्ञात करते हैं, मूल का मतलब मान ज्ञात करना एक्स के, मान कैसे, मान कैसे ज्ञात करेंगे, ये कोई द्विघात समीकरण दे रखा है <clears throat> तो इसकी पहले गुणा कर लेंगे, आठ रूट तीन की गुणा आठ गुणे रूट तीन गुणे रूट तीन तो कितना हो जाएगा, ये तीन हो जाएगा, ये आठ आठ तिया चौबीस। चौबीस के ऐसे दो फैक्टर करना है कि जोड़ने पर चौबीस और गुणा करने पर, जोड़ने, गुणा करने पर चौबीस और जोड़ने पर ग्यारह आना चाहिए। तो आठ तिया चौबीस, यही कैलकुलेशन कर लेंगे, यही रखेंगे मान यहाँ पर। यहाँ से तीन कॉमन ले लेंगे, यहाँ इसमें से तीन रूट तीन और एक्स कॉमन मिलेगा, इसमें से आठ कॉमन ले लेंगे। कॉमन लेंगे तो होगा क्या, इस वाले में रूट तीन कॉमन लेंगे तो एक्स माइनस रूट तीन बचेगा, यहाँ से आठ कॉमन ले लेंगे तो एक्स माइनस का रूट तीन बचेगा, ये लिख लेंगे और एक्स के दोनों मान हमारे पास आ जाएँगे। यही हमारे क्या होंगे, मूल होंगे। मूल कौन कौन से होंगे, माइन रूट थ्री होगा एक मूल और दूसरा मूल आठ बटे रूट तीन, ये दोनों हमारे क्या हो जाएँगे, मूल हो जाएँगे। अगला क्वेश्चन क्या है इसी का, अगला क्वेश्चन दे रखा है चार दशमलव दो सेंटीमीटर त्रिज्या वाले धातु के एक ठोस गोले को पिघलाकर छः सेंटीमीटर त्रिज्या वाला एक ठोस ढाला गया। मतलब जब कोई पिघलाकर कोई दूसरी चीज़ बनाई जाती है तो उसके आयतन क्या होते हैं, बराबर होते हैं। अब ऊंचाई निकालना है, एक गोला था, गोला था, गोल को पिघलाकर बेलनाकार बनाया गया, ठोस के रूप में ढाला गया, बेलन की ऊंचाई ज्ञात करना है। बस क्या करना है, गोले का आयतन <clears throat> त्रिज्या दे रखी है, गोले का आयतन बराबर बेलन का आयतन, चार बटे तीन, पाई से पाई कैंसिल कर लेना, चार बटे तीन, आर का मान दे रखा है चार, चार बटे दो कर लेना, इसकी आर की त्रिज्या भी दे रखी है, ये वाली आर यहाँ पर आर कैपिटल आर लिख लेना, इसका मान अलग से दे रखा है छः सेंटीमीटर, छः सेंटीमीटर दे रखा है, यहाँ पे रखेंगे, कैलकुलेशन करेंगे तो एच का मान यहाँ से निकाल लेंगे, जो भी हमारा क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। कैलकुलेशन करना, आंसर निकाल लेना। फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या दे रखा है, निम्नलिखित <clears throat> वर्ग अंतराल दे रखे, निम्नलिखित बारंबारता सारणी का माध्य निकालना, माध्य का मतलब समांतर मान निकालना, ये सारणी दे रखी है, कैसे निकालेंगे समांतर माध्य, चलिए शुरू करते हैं। ये वर्ग अंतराल दे रखे हैं, बारंबारता दे रखी है, पहले बारंबारताओं का योग कर लेंगे, फिर मध्यमान निकालेंगे। मध्यमान निकालना हमने कल बताया था सेट में, इनका इनका योग करेंगे और दो से भाग, इनका इनका योग करेंगे, दो से भाग, इनका इनका योग करेंगे, दो से भाग, इनका इनका योग करेंगे, दो से भाग, योग करेंगे, दो से भाग, योग करेंगे, दो से भाग, ये वाले मान निकलते जाएँगे, ये वाले मान यहाँ से ये वाला मान निकलता चला जाएगा, ये रख देंगे। फिर अगले स्टेप में इनकी गुणा करेंगे, यहाँ पर एफ एक्स आएगा तो इसकी इससे गुणा ये लिखा जाएगा, इसकी इससे गुणा ये लिखा जाएगा, गुणा करते जाएँगे, मान लिखते जाएँगे, गुणा करेंगे, मान लिखेंगे, गुणा करेंगे, मान लिखेंगे, गुणा करेंगे, मान लिखेंगे, इनका जोड़ लेंगे। फिर सूत्र होगा एक्स बार, हमें समांतर मान निकालना है, माध्य का सिग्मा एफ एक्स अपान में सिग्मा एफ, मान रख लेना, ये इसका मान आया, इसका मान कैलकुलेशन करना, इकसठ क्या हो जाएगा हमारा आंसर आ जाएगा, ये हमारा आंसर होगा। ये खंड खत्म हो गया, अगले खंड की तरफ बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन में दे रखा है पाँच खंड नंबर छः में सभी खंड को, ये चार नंबर के खंड रहते हैं, इसमें चार नंबर का प्रत्येक क्वेश्चन होगा। दे रखा है निम्नलिखित समीकरण युग्म को हल करना है। समीकरण युग्म क्या दे रखे हैं, ये एक समीकरण युग्म दे रखा है, समीकरण युग्म दे रखा है। थ्री अपान में एक्स प्लस टू अपान में वाई बराबर ग्यारह, एक ये इक्वेशन दे रखी है वाई बराबर में इसमें एक्स और वाई के मान निकालने हैं। कैसे निकालेंगे वाई के मान, चलिए शुरू करते हैं। एक इक्वेशन ये दे रखी है, एक इक्वेशन ये दे रखी, दूसरी इक्वेशन ये दे रखी है। तो पहले लिख लेते हैं इक्वेशन। एक्स पहले तिरछी गुणा कर लेंगे, इसकी गुणा इसके साथ में, इसकी गुणा इसके साथ में, नीचे नीचे की गुणा, तो ये आ जाएगा हल करने पर <clears throat> यहाँ से, या फिर ऐसे करो, या फिर इसी को यहीं से ये ना करो, इतना कैलकुलेशन ना करो, डायरेक्ट इसको क्या करें हम तीन गुणे एक्स और दो गुणे एक वन अपान वाई में बदल लें। तो ये वाला हम ए मान लेंगे, इसको मान लेंगे ए के बराबर, इसको मान लेंगे बी के बराबर, यहाँ पर मान लेंगे थ्री ए टू बी बराबर में ग्यारह, ऐसे इसको माना जाएगा ये वाला। <clears throat> ऐसे इसमें भी मान लेंगे, इसमें भी मान लेंगे एक्स वन अपान एक्स को ए, वन अपान वाई को मान लेंगे बी। तो यहाँ पर मानेंगे इक्वेशन ए और बी, तो ये वाली इक्वेशन हमारी क्या बन के आएगी, फोर ए माइनस का फाइव बी। एक इक्वेशन ये हो गई और एक इक्वेशन हमने ये निकाली थी। दोनों इक्वेशनों को यहाँ पर हल करेंगे, हर बराबर करेंगे, बराबर का मतलब एक के गुणक बराबर कर लेना, हल करने पर बी का मान आ जाएगा। जब बी को हल कर लोगे फिर ऐसे ए का मान निकाल लेना, ए का मान निकल आएगा। जो ए के मान निकालोगे वो फिर से वापस कर देना, क्योंकि हमने इसको ए माना था, इसको बी माना था, इनको वापस कर देंगे मान। फिर जो मान वापस करने पर एक्स और वाई के मान क्या हो जाएंगे, आ जाएंगे। यही हमारे एक्स वाई के मान होंगे। अगला क्वेश्चन क्या है, दे रखा है क्वेश्चन, एक बहुमंजिले भवन के शिखर से, एक बहुमंजिले भवन के शिखर से दस मीटर ऊंचे ऊंचे स्तंभ के शिखर और तल के अवनमन कोण। बहुमंजिले भवन के शिखर से देखना है, दस मीटर ऊंचे स्तंभ के स्तंभ के शिखर और तल के अवनमन कोण तीस डिग्री पैंतालीस डिग्री है। बहुमंजिले भवन की ऊंचाई ज्ञात करना है, स्तंभ और भवन के बीच की दूरी ज्ञात करना है। कैसे ज्ञात करते हैं क्वेश्चन, चलिए शुरू करते हैं। कैसे ज्ञात करेंगे देखना है। देखिए क्वेश्चन क्या कहा है, बनाएंगे क्वेश्चन को। लिखा है कि एक बहुमंजिले भवन के शिखर से दस मीटर ऊंचे स्तंभ के शिखर, तो एक बहुमंजिला भवन बना लेंगे, ऐसे बनाएंगे एक बहुमंजिला भवन। ये बहुमंजिले भवन के शिखर से एक ये दस मीटर ऊंचा स्तंभ बना ले रहे हैं। ये दस मीटर ऊंचा क्या है हमारे पास, स्तंभ है। इसके शिखर से इसके शीर्ष और आधार के अवनमन कोण क्रमशः दे रखे हैं। ये अवनमन कोण दो दे रखे हैं, एक का मान दे रखा है तीस डिग्री और एक का मान दे रखा है पैंतालीस डिग्री, ये मान दे रखे हैं। तो ये तीस है तब ये भी तीस हो जाएगा, ये पैंतालीस है तो ये भी पैंतालीस डिग्री हो जाएगा। क्यों होगा? क्योंकि एकांतर कोण के एकांतर कोण के कारण ये मान बराबर हो जाते हैं। ये दस है तो ये भी क्या हो जाएगा, दस मीटर हो जाएगा। इसे हम मान लेंगे एच, तो टोटल ऊंचाई क्या हो जाएगी, दस प्लस एच। इसको मान लेंगे एक्स। अब क्या करना है, ये ए, ये बी, ये सी, ये डी, ये ई। पहले ये छोटा त्रिभुज देख लेंगे, समकोण त्रिभुज ए बी सी में, समकोण त्रिभुज ए बी ई में ए बी ई में देखेंगे तो टेन तीस लगाएँगे, टेन तीस बराबर में एच बटे ये जब एक्स है तो ये भी क्या हो जाएगा हमारा एक्स दूरी हो जाएगी एच बटे एक्स। टेन तीस का मान होता है वन अपान में रूट थ्री बराबर में एच अपान में एक्स, तिरछी गुणा कर देंगे, इसकी गुणा इसके साथ में, इसकी गुणा इसके साथ में, तो एक्स बराबर में हो जाएगा रूट थ्री एच, ये हो जाएगा एक्स का मान। फिर अब अगले त्रिभुज में देखेंगे, सम, पुनः समकोण त्रिभुज, पुनः समकोण त्रिभुज ए सी डी में देखेंगे, ए सी डी में देखेंगे, ए सी डी में देखेंगे तब लगाएँगे टेन पैंतालीस, हमारे पास एंगल कितना है पैंतालीस, टेन पैंतालीस बराबर में दस प्लस एच बटे में क्या हो जाएगा एक्स, टेन पैंतालीस का मान एक बराबर में दस प्लस एच बटे एक्स, तिरछी गुणा करेंगे एक्स बराबर में आ जाएगा दस प्लस एच, एक्स का मान वापस कर देंगे रूट थ्री एच बराबर में आ जाएगा दस प्लस एच, इसको घटा लेंगे आकर यहाँ पर तो एच कॉमन मिल जाएगा root three minus one equal to में दस, एच बराबर में आ जाएगा दस बटे में रूट थ्री माइनस का वन, इसका परिमेयकरण करेंगे तो root three plus one upon में रूट थ्री प्लस वन, अर्थात दस रूट थ्री प्लस वन बटे में ये ए प्लस बी और ए माइनस बी मतलब तीन माइनस एक दो आ जाएगा। तो यहाँ पर एच बराबर में दस बटे रूट थ्री प्लस वन बटे में कितना आएगा दो, दो से काटेंगे दो पंचे दस, हल करने पर इसका मान आ जाएगा, पूरा हल करने पर इसकी कैलकुलेशन करने पर मान आएगा तेरह दशमलव छः छः जीरो करके आएगा, ये एच का मान आएगा। लेकिन हमें टोटल ऊंचाई पूछी इसकी, बहुमंजिला भवन की ऊंचाई पूछी है, तो बहुमंजिला भवन की ऊंचाई क्या है दस एच प्लस दस प्लस एच माने हो, दस प्लस एच का मान कितना निकाला है तेरह दशमलव छः छः जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा तेईस दशमलव छः छः मीटर क्या आ जाएगा, इसका मान आ जाएगा। यही हमारा क्या होगा आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन दे रखा है, चित्र में O A C O A C B केंद्र ओ और त्रिज्या दे रखी है, एक वृत्त का चतुर्थांश है, इसमें ओ डी का मान ए दे रखा है, ओ डी का मान दो सेंटीमीटर दे रखा है और कहा है कि त्रिज्या इसकी कितनी है, त्रिज्या हो जाएगी, ये वाली दूरी क्या हो जाएगी त्रिज्या हो जाएगी, इसका मान दे रखा है तीन दशमलव पाँच। निकालना क्या है ये त्रिज्या, तो ये भी क्या हो जाएगी हमारी त्रिज्या ही हो जाएगी, ये वाली दूरी भी हमारी त्रिज्या हो जाएगी। छायांकित भाग इसका क्षेत्रफल हमें ज्ञात करना है। कैसे ज्ञात करेंगे, बहुत सरल है, क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। देखिए क्या क्वेश्चन सॉल्व करना है। सबसे पहले क्या करना है, चतुर्थांश का क्षेत्रफल निकाल लेना है। सबसे पहले चतुर्थांश का क्षेत्रफल निकाल लेना है। चतुर्थांश का क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है, एक बट्टे चार पाई आर स्क्वायर. चतुर्थांश निकालेंगे, पाई का मान बाईस बट्टे सात, त्रिज्या तीन दशमलव पाँच रख के कैलकुलेशन करेंगे। ये चतुर्थांश का हमारा क्षेत्रफल, चतुर्थांश का मतलब है ये पूरा हिस्सा यहाँ से लगाकर यहाँ से, और ये पूरा हिस्सा होता है चतुर्थांश। ये हमने दूरी पूरी निकाली है, ये वाला मान निकाला है पूरा चतुर्थांश। चतुर्थांश से फिर ये निकाल लेंगे त्रिभुज का क्षेत्रफल, ये है एक त्रिभुज का क्षेत्रफल। त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालेंगे, घटा देंगे, यही जो हमारा मान आएगा वही हमारा क्या हो जाएगा छायांकित भाग का क्षेत्रफल। त्रिभुज का क्षेत्रफल एक बटे दो आधार गुणे ऊंचाई वाला फार्मूला रखेंगे, कैलकुलेशन करेंगे, ये हमारा क्षेत्रफल निकल के आ जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या है, अगले क्वेश्चन में दे रखा है, निम्नलिखित बारंबारता का ये दे रखा है, माध्यिक दे रखा है, समांतर माध्य योगफल दे रखा है। एक्स वाई के मान, ऐसा क्वेश्चन कल हमने अगले सेट में किया था, आठवें सेट में, एक्स वाई में, उसमें भी एक्स वाई के मान पूछे, सेम टू सेम सब था, वही को सेम टू सेम क्वेश्चन था। देखिए कैसे सब सॉल्व करते हैं। दे रखा है, सबसे पहले समांतर माध्य वो माध्यिका निकालनी होती है तो वर्ग अंतराल पहले बारंबारता, फिर संचयी बारंबारता में पहला पद सेम टू सेम, फिर इसको जोड़ के यहाँ पर ऐसे जोड़ जोड़ के लिखते चले जाते हैं इसे। जो लास्ट में टर्म आता है वो हमारा इनका मान आ जाता है। इनका मान टोटल साठ के बराबर में क्वेश्चन में दे रखा है। करेंगे मान, हल करेंगे पूरा, ये वाला एक इक्वेशन बनेगी, साठ बराबर में इसका मान दे रखा है, एन बराबर में एन बाई टू पद तीस निकालेंगे, फिर इसमें मान रखेंगे, हल करने पर पूरा जो भी मान आएगा वो एक्स का मान आठ आ जाएगा। फिर यहाँ से हल करेंगे, वाई का मान निकालेंगे, वाई का मान सात आ जाएगा, यही हमारा क्या होगा, आंसर होगा। अब ये करना, देखो सॉल्व करते समय क्वेश्चन उनको लगे तो पेज को वापस में रिवर्स कर देना, वीडियो कम ज़्यादा कर लेना आगे पीछे, जिससे क्वेश्चन एक एक बारीकी से हल कर लेना। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन दे रखा सातवें खंड में, पहला सातवें खंड का, कि दो वर्गों के क्षेत्रफलों का योग इतना है। क्षेत्रफलों का योग मतलब A one plus A two का मान दे रखा होगा चार सौ, उनके परिमापों का अंतर दे रखा है सोलह, तो उनकी भुजाओं का अनुपात पूछा, अनु भुजाएँ पूछी हैं। कैसे क्वेश्चन सॉल्व करते, चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन दे रखा है, पहले वह क्या करना है, पहले वर्ग की भुजा मान लेना, पहले वर्ग की भुजा मान लेना, ये मान लेना पहले वर्ग की भुजा है एक्स, दूसरे वर्ग की भुजा वाई, तो इनके क्षेत्रफल एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर हो जाएंगे क्षेत्रफल, और एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर का मान दे रखा है चार सौ। पहले वर्ग की भुजा एक्स मान लेंगे, दूसरे वर्ग की भुजा वाई है, क्षेत्रफल माना था y x square y square, तो पहले इक्वेशन एक्स स्क्वायर प्लस, क्योंकि क्षेत्रफलों का योग दे रखा है चालीस, परिमाप निकालेंगे तो चार गुणे भुजा, चार गुणे भुजा, परिमापों का अंतर दे रखा है सोलह, तो एक इक्वेशन जब इससे मान निकालेंगे तो एक्स वाई बराबर में आ जाएगा चार। एक इक्वेशन यहाँ से एक्स का मान निकाल लेंगे और फर्स्ट इक्वेशन में रखेंगे तो यहाँ पे समीकरण बनाएंगे, फर्स्ट समीकरण में ये वाला जो समीकरण थी इसमें मान रख देंगे, यहाँ से ये इसका उठा के पूरा मान यहाँ पर रख देंगे, रखेंगे तो एक इक्वेशन निकल के आएगी, ये वाली इक्वेशन निकल के आएगी, ऐसे हल करेंगे, हल करेंगे तो इक्वेशन निकल के आएगी, ऐसे पूरा हल कर लेंगे तो पूरी इक्वेशन यहाँ से ये निकल के आएगी, वाई स्क्वायर उनचास चार वाई माइनस एक सौ बानवे बराबर जीरो, फैक्टर कर लेंगे इसके तो वाई के मान सोलह और जी आ जाएगा, माइनस का मान होगा नहीं, ये भुजा प्लस में होती है, भुजा सदैव धनात्मक होती है, धनात्मक होती है, तो ये वाला मान नहीं होगा, ये होगा नहीं, ये रख लेंगे पूरी इक्वेशन में, वापस कर देंगे मान, तो यहाँ पर x का मान सोलह आ जाएगा, यही हमारे x और y के मान होंगे, यही हमारी भुजाएं होंगी। तो भुजा हमारी कौन सी होंगी, भुजाएं कौन सी होंगी, एक भुजा होगी बारह और एक भुजा कौन सी होगी सोलह, यही हमारी भुजाएं होंगी मीटर में। अगला क्वेश्चन दे रखा है, अथवा इसी का अथवा क्वेश्चन दे रखा है, एक भिन्न जिसका एक बटे एक भिन्न एक बटे तीन है, ये जब इसमें अंश में एक जोड़ दिया जाता है तो यह एक बटे आठ हो जाती है। जब इसमें से एक हटाया जाता है, मतलब जब अंश में एक जोड़ दिया जाता है तो भिन्न एक बटे तीन हो जाती है और हर से एक घटाया जाता है तो एक बटे चार होती है। भिन्न ज्ञात करना है तो क्या करना है, भिन्न एक्स बटे वाई मान लेना, भिन्न एक्स बटे वाई तो एक जोड़ना तो ये बन जाएगा, एक इक्वेशन निकाल लेना ऐसे। फिर हर से जब एक घटाया जाता है, हर से एक घटाना तो एक बटे चार बन जाएगी, ये हल कर लेना, ये एक इक्वेशन बन जाएगी। फिर दोनों इक्वेशनों को सॉल्व करेंगे, ऐसे दोनों इक्वेशनों को सॉल्व करेंगे। हल करने पर ये जो भी मान आएगा वो एक्स का मान आ जाएगा दो, फिर ऐसे वाई का मान निकाल लेंगे। दोनों को हल करने के बाद में एक्स वाई के मान रख देंगे, यही हमारे क्या हो जाएगी, भिन्न हो जाएगी, भिन्न हो जाएगी। अगला क्वेश्चन क्या दे रखा है, अगला क्वेश्चन है कि चार सेंटीमीटर त्रिज्या के एक वृत्त पर पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या के संकेंद्रीय वृत्त की बिंदु से स्पर्श रेखा की रचना करनी, जिसकी लंबाई भी परिकलित करना है, जांच भी करना है। कैसे करना है, सबसे पहले चार सेंटीमीटर त्रिज्या भर के एक गोला बना लेंगे, चार सेंटीमीटर त्रिज्या का। फिर यहाँ से दूरी नापेंगे पाँच सेंटीमीटर, ये दूरी लगभग हो जाएगा, एक अगला गोला बना लेंगे ऐसे पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या का। फिर यहाँ से प्रकार बनेंगे और आधे से ज़्यादा दूरी, आधे से ज़्यादा दूरी एक चाप ऐसे बना देंगे, एक चाप इधर यहाँ से मिलकर फिर यहाँ से रखेंगे एक चाप ऐसे, जहाँ पे काटेंगे उनको मिला देंगे। ये रेखा होगी, यहाँ से केंद्र करके प्रश्न को यहाँ पर रखेंगे प्रकार को, ऐसे पूरा इस टाइप से घुमा देंगे। जहाँ पर ये रेखाएं काटेंगे उसको इस बिंदु से ऐसे सीधे मिला दिया जाएगा, उस बिंदु यहाँ पर कटेगा उसको ऐसे मिला दिया जाएगा। यही हमारी क्या होंगी, स्पर्श रेखाएं होंगी। यही हमारी क्या होंगी, स्पर्श रेखा होगी, स्पर्श रेखाएं होंगी। अगला क्वेश्चन क्या दे रखा है कि पाँच छः सात आठ भुजाओं वाले त्रिभुज की रचना करना है। फिर उसके बाद में समरूप त्रिभुज की रचना करना है जिसकी भुजाएं तीन बटे चार गुना हो। तीन बटे चार गुना भुजा कहने का मतलब एक भुजा ए बी का मान मान लो पाँच सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर, बी सी का मान छः सेंटीमीटर और सी डी का मान है A B C D C A, C A का मान है सात सेंटीमीटर। और तीन बटे चार गुने त्रिभुज की रचना करना है। बहुत आसान है, पहले ए बी ही पाँच सेंटीमीटर रेखा ऐसे खींच लेंगे, पाँच सेंटीमीटर ए बी। फिर यहाँ पर नापेंगे छः सेंटीमीटर का चाप, फिर यहाँ से नापेंगे छः सेंटीमीटर का नाप, छः सेंटीमीटर का चाप ये लगा देंगे छः सेंटीमीटर, छः सेंटीमीटर का। यहाँ से नापेंगे सी ये सात सेंटीमीटर का चाप लगा देंगे, जहाँ पर कटे वो त्रिभुज मिला देंगे। ये हमारा ये हो जाएगा सात सेंटीमीटर, ये हो जाएगा छः सेंटीमीटर। एक न्यून कोण बनाती हुई रेखा खींच देंगे। तीन बटे चार गुना करना है तो यहाँ पर रखकर चार चाप लगा देंगे, एक दो तीन चार। ये A one A two A three और ए फोर कर लेंगे। यहाँ से इस वाले बिंदु को ऐसे सीधे मिला देंगे, जो भी मान बनेगा सीधे मिला देंगे। फिर जितना एंगल यहाँ पर बना उतना एंगल तीसरे पर बनाना है, सेम टू सेम मिला देंगे। फिर जितना एंगल यहाँ पर बना उतना एंगल यहाँ पर बनाना है, ऐसे मिला देंगे। ये बी है तो बी डैश, ये सी है तो यहाँ पर सी डैश लिख देना। यही हमारा क्या हो जाएगा, समरूप त्रिभुज हो जाएगा। चलिए समाप्त करते हैं, अगले सेट की ओर बढ़ेंगे। अगले सेट तो यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा, अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करिएगा।